हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम करेंगे क्लास ट्वेल्व हिस्ट्री का चैप्टर नंबर सेवन। पाठ का नाम है एक साम्राज्य की राजधानी विजयनगर। तो इस पाठ पर आधारित स्रोत आधारित प्रश्न जो हैं वो हम इस वीडियो में करेंगे। दो प्रश्न हमने लिए हैं जो कि एग्ज़ाम में बार-बार आते रहते हैं। तो अगर आप पंद्रह अंक अपने पक्के करना चाहते हैं एग्ज़ाम में, क्योंकि आपको पता है कि पाँच पाँच नंबर के तीन प्रश्न हर बार वार्षिक परीक्षा में आते हैं, तो इसीलिए जो है आप हमारे साथ जुड़े रहिए। अगर आपने, क्योंकि मैं अभी आपके पास इसका छठा अंक लेके आया हूँ जो कि चैप्टर सात से लिया गया है, क्योंकि चैप्टर पाँच जो है आपके सिलेबस में नहीं है, तो पहले वाले पाँच वीडियो नहीं देखे हैं आपने अभी तक, तो उसको जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक पर जाकर देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में भी चेक कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो को। तो पहला जो अनुच्छेद है उसके अनुसार निम्नलिखित अनुच्छेद को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यानी कि हमारे को यहाँ पे इस अनुच्छेद को पढ़ना है और फिर इसके बाद ये जो तीन प्रश्न दिए गए हैं, दो प्रश्न दो दो अंकों के हैं और एक प्रश्न एक अंक का है, तो कुल मिला के पाँच अंक का ये अनुच्छेद है। तो इसको ध्यान से पढ़ना है और उत्तर इसमें से छांटने हैं। तो इसका शीर्षक है हौजों और जलाशयों का निर्माण किस प्रकार होता था। तो हौज जो होते हैं उनको, या जलाशय, वो वाटर रिजर्वियर होते हैं, यानी कि पानी एकत्र करने के जगहें होती हैं, तालाब जिन्हें कह सकते हैं आप। तो कृष्णदेव राय द्वारा बनवाए गए जलाशय के विषय में पेस लिखता है। पेस जो है एक लेखक हैं और जलाशय का मतलब तालाब होता है, जैसा कि हमने आपको शीर्षक के डिस्क्रिप्शन में बताया था। तो राजा ने एक जलाशय बनवाया। राजा जो है वो कृष्णदेव राय हैं, उन्होंने एक जलाशय बनवाया दो पहाड़ियों के मुख बिबर पर, जिससे दोनों में से किसी पहाड़ी से आने वाला सारा जल इकट्ठा हो। यानी कि उन्होंने जलाशय को इस प्रकार से बनाया है कि वो दो पहाड़ियों के बिल्कुल मुहाने पर था, इस प्रकार से था कि जहाँ दोनों पहाड़ियाँ जाके ख़त्म होती हैं, तो इस जगह पर उन्होंने इस तालाब को बनवाया ताकि दोनों पहाड़ियों में से किसी भी एक पहाड़ी से या दोनों से पानी जो है उस जगह पे इकट्ठा होकर उस को भर सके पानी से। तो इसके अलावा क्योंकि वर्षा का पानी जो है, या जो अगर क्योंकि दक्षिण भारत में आप जानते हैं कि बर्फीली पहाड़ियाँ नहीं होती हैं, तो खाली वर्षा पर निर्भर है, तो वर्षा का पानी क्योंकि साल भर एकत्र नहीं होता, इसलिए शेष समय के लिए जो जल है वो नौ मील जो कि लगभग पंद्रह किलोमीटर के लगभग होता है, तो उससे भी अधिक दूरी से पाइपों की मदद से आता था। तो जो छलकाव से खुद एक छोटी नदी में मिलती है। तो जलाशय में तीन विशाल स्तंभ थे। स्तंभ का मतलब होता है खंबे।
तो जिन पर खूबसूरती से चित्र उकेरे गए थे, यानी कि चित्र बनाए गए थे, इन जलाशय को बनाने के लिए राजा ने एक पूरी पहाड़ी को तुड़वा दिया था, यानी कि उन दोनों पहाड़ों के बीच में जहाँ इस तालाब को बनाया गया था, कोई उनके बीच में एक पहाड़ था उस जगह पे जिसको तोड़कर उस जगह को, क्योंकि पानी एकत्र होने की वहाँ सबसे अधिक संभावना थी, तो पूरी एक बीच में पड़ने वाली पहाड़ी को तोड़वा दिया गया था। तो जलाशय में मैंने इतने लोगों को कार्य करते देखा कि वहाँ पंद्रह से बीस हज़ार आदमी थे। तो यहाँ पर पेस लिखते हैं कि वहाँ पे एक जलाशय को बनाने के लिए पंद्रह से बीस हज़ार तक के आदमी जो हैं या लेबर जो है वो काम कर रही थी। जिस तरह से चींटियाँ काम करती हैं तो चींटियों की तरह वो लगे हुए थे। तो अब जो प्रश्न है वो इस प्रकार है कि राजा ने जलाशय का निर्माण क्यों करवाया था, यानी कि राजा ने जलाशय को क्यों बनवाया। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि राजा ने एक जलाशय को बनाया और किस लिए बनवाया, ताकि वहाँ पे जल इकट्ठा हो सके और उससे फिर जो है आगे वो लिखते हैं कि खेतों में सिंचाई की जा सके। और जलाशयों में जल की आपूर्ति कैसे की जाती थी, यानी कि जलाशय में पानी कैसे आता था, तो आप जानते हैं कि जलाशय में पानी पहाड़ियों से बहकर आता था और अगर दूसरा कोई सीज़न होता था तो उन्हें जो है नौ मील दूर एक पाइपों से जो है खींचकर लाया जाता था। तो विजयनगर में जल संरचनाओं का उल्लेख कीजिए, यानी कि किन किन तरीक़ों से विजयनगर में पानी मिल सकता था, तो उनके बारे में हमें लिखना है। तो यहाँ पर आप झील, तालाब आदि का जिक्र तो पढ़ते हैं, तो इसके अलावा छोटी नदियाँ भी हैं। और आपको ये भी पता है कि विजयनगर जो है वो तुंगभद्रा नदी के किनारे पर बसा हुआ था, इसीलिए जो है ये सब उनके यहाँ जो जल संरचनाएं जो थी, जो जिनसे उनको पानी मिलता था। तो कृष्णदेव राय द्वारा क्यों और कहाँ जलाशयों का निर्माण करवाया गया, तो इसके लिए आपको इसी पैराग्राफ में जैसे बताया गया है कि दो पहाड़ियों के मुख विवर पर बनाया था और उसके लिए उन्होंने एक पूरी पहाड़ी को तुड़वा भी दिया था। तो कहाँ जलाशय का निर्माण किया गया वो दो पहाड़ियों के मुख विवर पर, और क्यों किया गया वो जो है आप जानते ही हैं कि जो पानी पहाड़ियों का वहाँ पे इकट्ठा किया जा सके, ताकि जल उनको बनाने से जो आगे जो उनके यहाँ खेत हैं उनके सिंचाई की जा सके। इसके अलावा राजा के बगीचों की भी सिंचाई की जा सके। तो ये तो हमने ब्रीफिंग करी यहाँ से इस पैराग्राफ के हिसाब से। अब हम इनके प्रॉपर उत्तर जो हैं अगली स्लाइड पे देते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, राजा ने जलाशयों का निर्माण क्यों कराया और जलाशयों में जल की आपूर्ति कैसे की जाती थी। तो ये दो अंक का प्रश्न है।
तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि राजा ने जलाशयों का निर्माण अपने बगीचों और धान के खेतों की सिंचाई के लिए किया। यानी कि जो राजा के बगीचे थे, बाग बगीचे उन्होंने बना रखे थे, उनकी सिंचाई के लिए। और इसके अलावा किसानों ने जो खेत थे किसानों के, जिनमें वो धान यानी कि चावल बोया करते थे, उसकी सिंचाई के लिए जलाशयों का निर्माण किया था। तो जलाशयों में पानी एक झील से लाया जाता था पाइपों के माध्यम से। तो जलाशय में जल संरचनाओं का क्वेश्चन नंबर दो है कि विजयनगर की जल संरचनाओं का उल्लेख कीजिए। ये भी दो अंक का प्रश्न है, तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि विजयनगर तुंगभद्रा नदी के किनारे बसा था। नहरों, झीलों और तालाबों के माध्यम से सिंचाई की जाती थी। तालाबों से खेतों तक पानी लाया जाता था। तो कृष्णदेव राय द्वारा क्यों और कहाँ जलाशयों का निर्माण करवाया गया, तो ये एक अंक का प्रश्न है। तो इसका उत्तर है कि कृष्णदेव राय ने जलाशय का निर्माण दो पहाड़ियों के मध्य एक पूरी पहाड़ी को तुड़वाकर इस प्रकार करवाया कि पहाड़ियों का पानी इसमें आकर एकत्र हो। तो ये जो है उनका उद्देश्य था कि दो पहाड़ियों के मध्य इस तरह से तालाब को बनाया जाए ताकि दोनों ही पहाड़ियों से वर्षा का पानी जो है बहकर उनके तालाब के अंदर आ जाए। तो इसके लिए जो एक पूरी पहाड़ी को उन्होंने तुड़वा दिया था। अब अगला जो अनुच्छेद है वो इस प्रकार है, जिसमें पढ़कर हमारे को इन, इस अनुच्छेद को पढ़कर इन तीन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। और यहाँ अनुच्छेद का शीर्षक है राजा और व्यापारी। तो विजयनगर के सबसे प्रसिद्ध शासक कृष्णदेव राय, जिनका शासनकाल 1509 से पंद्रह सौ उनतीस तक दिया गया है, यानी कि उन्होंने लगभग 20 साल तक शासन किया, के शासनकाल के विषय में अमुक्त मल्यद नाम के तेलुगु भाषा की एक कृति लिखी। तो कृष्णदेव राय ने एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है अमुक्त मल्यद, जो कि तेलुगु भाषा में लिखी गई है। और व्यापारियों के विषय में उसमें लिखा है कि एक राजा को अपने बंदरगाहों को सुधारना चाहिए। बंदरगाह यानी कि शिपयार्ड, जहाँ पानी के जहाज आकर रुकते हैं, तो उनको वो कहते थे कि सुधारना चाहिए एक राजा को। और वाणिज्य यानी कि कॉमर्स को इस प्रकार प्रोत्साहित करना चाहिए कि घोड़ों, हाथियों, रत्नों, चंदन, मोती और अन्य वस्तुओं का खुले तौर पर आयात किया जा सके। तो वो चाहते थे कि राजा को अपने बंदरगाहों पर ऐसे सुधार करने चाहिए ताकि व्यापारियों को इन सब चीज़ों को खरीद फरोख्त करने के लिए कोई बाधा ना आए। तो और इसके अलावा वो कहते हैं कि राजा को ऐसा प्रबंध करना चाहिए कि उन विदेशी नाविकों को जिन्हें तूफानों, बीमारी या थकान के कारण उनके देश में उतरना पड़ा, यानी कि कोई विदेशी या नाविक ऐसे भी हो सकते हैं जो भारत के साथ या विजयनगर के साथ व्यापार नहीं कर रहे हैं तो फिर उनको किसी मौसम में खराबी की वजह से, तूफ़ान आने से, बीमारी की वजह से या थकान की वजह से या किसी अन्य कारण की वजह से देश में, हमारे देश में उतरना पड़ जाए कि भली भांति देखभाल की जा सके। तो इस तरह से सुधार किए जाएं कि उनकी भली भांति से अच्छे तरीके से देखभाल हो। तो सुदूर देशों में, यानी कि दूर दूर के देशों के व्यापारियों जो हाथियों और अच्छे घोड़ों का आयात करते हैं, कि हाथियों और घोड़ों का आयात भारत में उस समय किया जाता था क्योंकि दोनों ही युद्ध के अंदर मेन भूमिका निभाया करते थे। तो इनको रोज़ बैठक में बुलाकर, यानी कि उन व्यापारियों को जो घोड़ों और हाथियों का व्यापार करते थे, को रोज़ बैठक में राज दरबार में बुलाया जाए, तोहफे देकर और उचित मुनाफे की स्वीकृति देकर, यानी कि उनको उपहार भी दे राजा और साथ ही साथ उन्हें उचित मुनाफा जो वो प्रॉफिट कमा सके उसको, उसके लिए वो हाँ भरे कि इतना तो आपको लाभ हो ही जाएगा। आ, तो इससे संबंध करना चाहिए। ऐसा करने से वस्तुएं कभी भी दूस-, तुम्हारे दुश्मनों तक नहीं पहुंचेंगी। तो यहाँ वो एक राजनीति की एक बढ़िया चाल बताते हैं कि जो भी विदेशों से अच्छा सामान जो युद्ध में तुम्हारे काम आ सकता है, तो ऐसे व्यापारियों को आपको अतिरिक्त सम्मान देना चाहिए, उनकी देखभाल करनी चाहिए, हर तरीके से उनकी मदद करनी चाहिए, ताकि वो जो है वही सामान जो है आपके दुश्मन राज्य को ना पहुंचा सके। तो अब इन प्रश्नों पे विचार करते हैं। तो पहला प्रश्न है, एक राजा को अपने बंदरगाहों को क्यों सुधारना चाहिए? तो उसके लिए उत्तर जो है यहाँ पर दिया गया है कि एक राजा को अपने बंदरगाहों को सुधारना चाहिए और वाणिज्य को इस प्रकार प्रोत्साहित करना चाहिए कि घोड़ों, हाथियों, रत्नों, चंदन, मोती और अन्य वस्तुओं का खुले तौर पर आयात किया जा सके। तो इस पंक्तियों में से हमारे को इस उत्तर को छांटना है। दूसरा प्रश्न है, कृष्णदेव राय के राज्य में किन किन राज्य किन किन चीज़ों का आयात होता था? तो इसमें जो उत्तर है तो वहाँ ये आप चौथी पंक्ति में देख रहे हैं कि घोड़ों, हाथियों, रत्नों, चंदन, मोती और अन्य वस्तुओं का खुले तौर पर आयात होता था। तो इसी पंक्ति से हमारे को इस उत्तर को अपने शब्दों में लिखकर यहाँ व्यक्त करना है। और क्वेश्चन नंबर तीन है कि राजा को विदेशी व्यापारियों के साथ उचित व्यवहार क्यों करना चाहिए? तो जैसा कि आप जानते हैं कि विजयनगर के महान शासक कृष्णदेव राय ने अपनी पुस्तक अमुक्त मल्यद, जो कि तेलुगु भाषा में लिखी हुई थी, उसमें उन्होंने कहा कि एक राजा को विदेशी व्यापारी जो घोड़ों और हाथियों का जिनके माध्यम से आयात किया जाता है, कि उनको अपनी बैठक में रोज़ बुलाना चाहिए और तोहफे और उचित मुनाफे की स्वीकृति देकर अपने साथ संबद्ध करना चाहिए। संबद्ध का मतलब जोड़ लेना चाहिए। ऐसा करने से वस्तुएं जो हैं, यानी कि जिन चीज़ों का वो आयात करते हैं भारत के लिए, वो कभी भी दुश्मनों तक नहीं पहुंचेंगी। अगर उन्हें आपसे अच्छा धन और अधिक लाभ की उम्मीद मिलेगी और आप उनके साथ लगातार संपर्क में रहेंगे और उनको उनकी सारी सुविधाओं का ध्यान रखेंगे, तो वो आपके दुश्मनों तक उस सामान को नहीं पहुंचाएंगे और आप सारा सामान जो है, जो आपके लिए युद्ध में और अन्य साधनों में अच्छा होता है, वो आपको उपलब्ध कराएंगे। आइए इन्हीं को अपने शब्दों में उत्तर के रूप में लिखते हैं। तो पहला जो प्रश्न है कि एक राजा को अपने बंदरगाहों को क्यों सुधारना चाहिए, तो इसका उत्तर इस प्रकार है कि विदेशी व्यापारियों को बंदरगाहों पर अच्छी सुविधाएं देकर व्यापार और वाणिज्य को प्रोत्साहित करना चाहिए। तो इसमें बंदरगाह को सुधारने का कारण ये बताया गया है कि व्यापार और वाणिज्य को, यानी कि ट्रेड एंड कॉमर्स को प्रोत्साहित करना चाहिए। इस क्वेश्चन नंबर दो इस प्रकार है, कृष्णदेव राय के राज्य में किन किन चीज़ों का आयात होता था? तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि घोड़ों, हाथियों, रत्नों, चंदन, मोती और अन्य वस्तुओं का खुले तौर पर आयात किया जाता था, यानी कि ये सब चीज़ें जो हैं वहाँ पे मंगाई जाती थी। तीसरा प्रश्न है कि राजा को विदेशी व्यापारियों के साथ उचित व्यवहार क्यों करना चाहिए? तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि राजा को विदेशी व्यापारियों के साथ उचित व्यवहार निम्न कारणों से करना चाहिए। तो एक है व्यापार को प्रोत्साहन देने के लिए, और दूसरा है अच्छे घोड़ों और हाथियों को, जो कि युद्धों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, दुश्मनों की पहुंच से दूर करने के लिए। तो ये जो दो कारण हैं जिनकी वजह से राजा को विदेशी व्यापारियों के साथ उचित व्यवहार करना चाहिए। तो इसके साथ ही ये वीडियो समाप्त हुआ। आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक का बटन दबाएं, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने gurudevclasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन दबाकर उसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। धन्यवाद।